मोधी जी आपको News18 Network को यह exclusive interview देने का बहुत बहुत धन्यवाद आपने अपने punishing schedule से हमारे लिए समय निकाला इस interview को हम थोड़ा अलग तरीके से करेंगे कुछ big picture questions पूछेंगे शुरुवात में हमारे सांग हमारे दो colleagues जुड़े हुए हैं एक महराश्चा के अंकर हैं दूसरे हमारे करनाटका के अडिटर हैं यह दो स्टेट्स अहम हैं इस चुनाव में तो हमने सोजा कि थोड़े सवाल भी आपसे करेंगे शुरू करते हैं पहला सवाल सब्सक्राइब तो आपको और आपके सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार और मुझे अच्छा लगा कि आपने अपने साथ करनाटका और महराश्चा को भी जोर दिया है तो एक पकार से आपने मेरी मदद की है वरना तीनों को अलग अलग इटरू देता तो शायद मुझे और जादा टाइब दे रहा पुड़ता है बहुत दनिवाद स्वागत है आपका नेट्वर केटिव केटिएब पहला सवाल मोदी जी हम लोग पूरे देश का ब्रहमन कर रहे हैं इधर दर जा रहे हैं हम लोग साउथ में थे बिहार गए और भी महराश में भी थे तो हर जगे ये देखा गया है कि चाहे विपक्ष से बात करें चाहे आपके उमीदवारों से बात करें लोग कहते हैं कि जब मोदी जी यहां आएंगे तो सब कुछ बदल जाएगा अभी कुछ नहीं कह सकते हैं मोदी जी आएंगे तो हो सकता है स्वीप हो जाए हो सकता है सीप निकल जाए तो क्या 2024 के इस चुनाव को हम नरेंद्र मोदी पर एक रेफरेंडम की तरह देख सकते हैं, जन्मत संग्रह की तरह देख सकते हैं? अब ये तो सारा खेल मेडिया के लोकों का होता है, किस समय किस प्रकार से अनालिसिस करना, लेकि मैं इतना कहूंगा, कि मैं कोई चुनाव के समय काम करने वाली सरकार नहीं चड़ाता हूँ, अब मेरा दस साल का रेकॉर्ड देखेंगे, तो एवरेज, फ्राइडे, सेटेडे संडे, मैं हंदुस्तान के किसे ने किसी कौने में गया हूँ, जनता के बीच में रहा हूँ, और इसलिए मेरा जाना निरंतर चलता रहता है, और चुनाव में मैं मानता हूँ कि लोकतंतर का उत्सब ऐसा है, कि सभी राजनितिक दलों का कर्तब यह हैं, कि जादा से जादा जाएं, जाकर के एक प्रकार से प्ररशिक्षन का काम होना चाहिए, संवाः होना चाहिए, विचार विवर्स होना चाहिए, तो मैं एक राजनितिक फ्षυτर के कारकरता के रहते हूँ, जहां तक यह दो फेस का सवाल है मैंने ऐसा जर्जाबर्थान बहुत कम चुनाव में देखा है जो मैं इस बार देख रहा हूँ एक प्रकारजी चुनाव जनता जनाव दन लच रही है सुशाजन के लड़ रही है अपने सपनों को साकार करने के लिए लड़ रही है ऐसा मुझे लगता है साइच मैं तो साइद निमित्त हूँ इस बार मेरा जरा जादा उद्साः है लोगों के विफ जाने कहा हूँ पहरे के तुलना में साइद में ज्यादा बार जाना भी चाहता हूं इसलिए कि जो जन्ता जनारदन इतने उमंग रुछा के थाथ इतनी बड़ी जिम्मेदबारी उठा ली हो तो उस जन्ता जनारदन को जाखर के उनको प्रणाम करना नमंग करना उनको आशिरवाद लेना यह मुझे अपना करता भी लगता है और मैं देखता था जो फर्स्ट राउन हुआ कि मैंने किसी दोस्तों को काहा था कि पहले राउन में यह मारे खिलाब जो लोग मुटा लगा पहले लोगों ने प्वस्त कर दिया, अब ध्वस्त कर दिया. मुझे रता है, शायद आपके टीम ने, मेरा पूरा केम्पेंग को ट्रैक नहीं किया है. या शायद विकास की बहुत सी बाते हैं अशी हैं जिसको साइद टीरपी के हिसाब से बैठता नहीं होगा. लिकिन आप में देखा होगा, कि मेरा पूरा एलेक्षन केम्पेंग दो चीजों पर केंद्रित है. एक हमने समाज कल्यान को लिए लोग कल्यान के लिए क्या काम किये और सबसे बड़ा फर्ग है और सरकारों में में ये सरकार में, वो ये हैं कि लास्ट माइल डिलिवरी, ये हमारी विशेस्ता है. नीतिया तो सरकारे बनाती है, कोई सरकार बुरा करने लिए तो आती नहीं है, अच्छा करना चाहती है. कुछ लोगों अच्छा करना आता है, कुछ लोग अच्छा होने का इंतोजार करते हैं. मैं ऐसा हूँ कि मैहनत करके जो अच्छा हो करूँ, मेरा हमेशा ऐसा रहा है. अब देखिए, मैं चुनाव में लगातार बोल रहा हूँ, कि हमने गरीबों के लिए चार करोड घर बनाए है. मैं इतना लोगों को कहता हूँ, कि आप इस तुनाव प्रतार में जाएं, तो मेरी मदद करें, कि जुष के गर बनाना भी छूट गया हूँ, हर को मैं एक्तो निकलें गे, उनकी सुची में भेजो ता कि जैसे ही मेरा तीसरा टम शुरू होँगा, मैं इस खाम को आगे बढ जाता हूँ, अब आईश्वान भारत योजना, दुनिया के सबसे बड़ी हैं, हेल्ट इंशॉरंस और हेल्ट एशॉरंस की स्कीम है यह, पच्छपन करोड लोगों को इलाज का भरोसा, कि अब आपको मोदी है, मोदी की सरकार है, पाँच लाग रुता तक का खर्च होगा, संभाल लेंगे, इस बार हमने मैनिफेस्टर में कहा है, कि किसी भी बर्ग का, किसी भी समाज का, किसी भी बैक्ग्राउंड का व्यक्ति क्यों न हो, जिस भी परिवार में, सत्तर से उपर के आईउ कि जो भी व्यक्ति होंगे, पूरुस्त्री सब, उन सब को हम, ये पाँच लाग सुबै तक मोप देलाज की सुविदा देंगे, इत पर हमने मैनिफेस्टर में ये भी कहा है, कि जो आशा वरकर हैं, आंगनवाडी वरकर हैं, उनको हम इसका बेनिफेट देंगे, ट्रांस जेंडर जितने भी हैं, किसी भी आईउ कि क्यों न हो, हम उनको बेनिफेट तो ये बात हम लोगों को बताते हैं, अब आप देखेजिए, हमारे देश में बेंकों कर आश्टेकान हुआ, जो मिलकर जब तक अने के खेल चल दाए हैं, पहले कर्चु के हैं, जी, सारी बेंके प्राइबेट थी, लूट लिया रातो रात, गरीबों के नाम पे लूटा लिकिन हमारे देश की बेंक के खस्ता हाल हो गई, आधे से अधिक अबादी ऐसी थी, कि गरीबों के नाम पे लिया लिया लिए, लिक बेंक खाता नहीं किया, ये मोदी ने आकर के बावन करोड बेंके खाते खोले, और उसका सबसे बड़ा मैने फाइदा उटाया, खाते ख डारेग बेनिफित ट्रांसफर्स्फर्टीस लाग करोड रुपीये एचे लाग करोड लुपीये लोकों के खाते मैं गई, अगर मैने बेंक खाते ना खुले होते तो इनका पड़ा फाइनांसल इंक्रूजन इस दुनिया में पुरी दुनिया में एक साल में जितने अकाउंट फिरते होंगे उसे ज़्यादा काम हमारे देश में हुआ है जल जीवन में शंप हमारे देश में जी तीन-चार परसंद घरों में भी घर में नल से जल आता था वो भ यह सारे क्या हमें 25 करोड लोग गरीबीं से बार ऐसे ही नहीं है hari कि हमने उनको इतना सब्सक्त बनाए और मेरे स्टैक्या biased कि क्यम गरीब को इतनी त्त आपने महनत से गरीवी को परास्त करता है उसके बाद उसको गरीवी में वापिस नहीं जाना यह संकर्प बन जाता है और वो देश की शक्ती बन जाता है आज हमें फाइटा है फटीश करोर लोग गरीवी से बाहर आए बहुत बड़ा एची मैंटाई जी दुनिया इसकी तार बनेगा यह जो डेवलपिंग कंट्री हम के लिए मोडेल बने का यह अब देखिए 2014 के पहले क्या होता है 2014 के पहले आपके सारे मीडिया वाले निकाल दीजिए फ्रेजाइल फाइव यही एडलाइन होता था आज हम वाइबरेंट एकॉनोंवी बन गए है आयमेफ ने दुन के डेवलपिंग कंट्री है यह जो इमर्जन इमर्जिंग एकॉनोमी वाले देश है ऐसा का एक सभूं का उनको क्लाशिफाइ करके उन्हों उसका अनालिसिस किया बड़ा इंट्रेस्टिंग अने एक पाकार से यह इंडिया का पीर गुरू हम कह सकते हैं अब देखिए क्या मा सभू जब एक वाले गडिन देखे पीर ग्रूप छियूर छिए कर्थी प्रतीशत के आज पास ती कि में पूराइं 500 देशों के थे से उस समय अटाउजी की सारकार थे शारकार थे क्लेश घैने 980 मा से अटाल जीरूप अपने का अर्खल्म में यह 30% को 35% ले गए लेकिन दुरभागे देखिए जी दोजार चार में हैं यह सब खिचडी कंपनी आ गए और खिचडी कंपनी ने अटल जी की महानत जोदिस पर पानी फेर दिया 35% को 30% ले आ गए और लोग यानि इन सारी कंट्रीस ने बारत से जादा अच्छा परफॉर्म किया और हमने बुर और गरीब हो गया हमसे गरीब तो वो भी हमसे आगे निकल गया लेकिन 2014 मैं हमाई सरकार बनने के बाद 2019 तक मैं आपको खुशी हो गया हम 30% 37 पर पहुंचा दिया और 24 तक मैं जब पहुंचा हूं यह मामला 42% पहुंच गया है यानि 30 छोड़ा था हम 42 ले और यह हाइस ट्र यानि हमारी इंकम दुनिया के और देशों की अपेक्षा बहुत तेजी से बड़ी है अगर आप 10 साल के कालखंड है इंफ्लेशन को भी ले जो महंगाई खितनी चर्चा करते हैं तो यह 10 साल सबसे कम सबसे कम इंफ्लेशन वाला कालखंड रहा है यह मैं इतना सारा जो कहु कि अधर और हकिर्कत के अधार पर कहता हूं कि कफोर परीशन करने के बाद एक्षिव किया है और लख्ष को पार करने के लिए जी जान से जूड गए है उसके बावजुद भी मोधी का कहता है यह तो ट्रेलर है बुझे तो और आगे जाना है और नहीं नहीं आकांग शाए और मैं बहुत तेजी से बढ़ना चाहता हूं देश को लेकर के और कॉंग्रेस ना जहां तक मैनिफेस्टों है कोई मुझे बताए क्या चुनाव के अंदर पुलिटिकल पार्टियों के मैनिफेस्टों यह कोई शोपिस के लिए होते हैं क्या सच मुझ में ते मिरिया का काम कि हरे कुलिटिकल पार्टियों के मैनिफेस्टों की बारी की से जाच परताल करें मैं इंतिजार कर रहा था कि मिडिया करें पहले दिन मैंने एक कॉमेंट तो कर दिया था जै को आज करनी रहा कि मुझे मैनिफेस्टों देख करके लगता है कि इस पर पूरी तरह मुस्लिम तो मुझे लगा कि मिडिया चौक जाएगा जो एनालिसिस करने वाले चौक जाएगे तिक पता नहीं अब उनकी प्यस्तरता कुछ और है मैनिफेस्टों मैं उनकी तरब से जो परोशा गया उतनों गुड़ी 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 उचालते रहे फिर मुझे लगता भी तो एको सिस्टिम का बड़ा मिली पहर लगता है अब मुझे सच्चाई लेकर जाना पड़ेगा मैंने काफी दस दिन हित्यार किया कि देश इस मैनिफेस्टों में जो बुराइया है उसको कोई निस्पक तरिगे सा आता है तो अच्छा है आखिर कर मुझे मजबूरन यह सच्चाईया लेकर का दे पड़ी आप देखे साब और उनके एक महासाई ने अमेरिका में इंटर्यू के दिया रखिष्यू का देडियाा आवी रखिवस्टों आरखिवड लेेची यह एमकी परौपर्डिटी अब हम मैं जे में ऐसाइस और विरासाइब के बीज़ेस्ट के पुरा बचाते हैं अपने फैमिली के लिए जब उसको अपने आने वाली जनरेशन को देंगे तो उस पर भी टैक्स लगेगा और ये टैक्स बहुत बड़ा टैक्स हो सकता है तो क्या आप कहेंगे कि बीजेपी अगर आएगी तो इस टैक्स को कभी नहीं लागू करेगी भारतिय जनरता पार्टी क्या करेजी हमारे मैनिफेस्टों में साभ हमने लिख करके लाएव है आपके मुन में कैसे आजाता है भारतिय जनरता पार्टी की विचारतारा साभ है जी हम अपनी विचारतारा के आधार पर कारकमों को लेकर के मैनिफेस्टों को लेकर के देश के सामने जाते हैं कुरुपा करके ऐसे महासारों के विचारों को हम पर बंद होंके बाएगी तो बोदी जी, राहुल गांधी ने एक बात और कही है, वो कहते हैं कि जब वो सरकार अगर उनकी आएगी तो वो एक national x-ray कराएंगे, इसी से जुड़ा सवाल है, इसलिए मैं पूछना चाहरा हूँ, एक national x-ray कराएंगे, बात सिर्फ caste census की नहीं है, जो कि वो करते आए हैं, उस पर भी हमें आपका मत जानना चाहूँगा, बगर बात को कहते हैं, इससे आगे है, बात कास्ट की नहीं बात justice की है, और वो कहते हैं कि हम एक socio-economic survey लाएंगे, एक institutional survey लाएंगे, और उसमें देखेंगे कि किस के पास, किस जाती और किस वर्क के पास क्या है, कितना धन है, कि इतनी institutions में भागिदारी है, और उसके basis पर हम इस पूरे system को redistribute करेंगे, इसको आप कैसे दिखते हैं? वरना आप कर रहे हो, अगर ये सही है, तो सपता, साथ, साथ, पैसर साल तो आपने राज किया भई, ये मुसिबत के जन्म दाता है आप को, और आपने अब तक कि ये बरबादी लाएंगे हो, पहले उनका जब आप मांगो भई, नंबर बान, नंबर टू, एक्सर का मटलब कियांगी, मोटलब हर परिवार में जाना, गर गर च्षापा मारना, अगर किसी अनाच के डिब बे में किसी महिला ने अपने घहने चपाके रखे हैं, उसको भी एकसरे किया जाएगा, उनके घहने ले ली जाएंगे, जमीनों का हिसाब किताव किया जाएगा, और फिर उसक कि यह दुनिया में एक मावववादी विचार ने सब किया हुआ है दुनिया बरबाद हो चुकी है यह पूरी तरह अर्बन नक्सल को सोच का सीधा सीधा प्रगड़ी करना है और इसलिए मैनी फैस्टों आने के दस दिन के बाद भी यह जो जमात आए दिन लिखा पटी करती ह कि अच्छ चूप रही है उनके उनके प्रोटेक्शन में चूप रही है तम मिलके मेरी जिम्मेवारी बन जाती है कि देश को जगाना कि बच देखिए आपको लूप लिए थर्किव हो रही है और दूसरा पार्ट है डॉक्र मनमान सिंग की वगर उन्हार बार कहा है कि जो संपत दियोंगे इस पर पहला अधिकार किसका होगा तो हिसाब कि दब हो साब हो क्या करना चाहते है आपने यह सवाल भी उठाया है 2006 का एक वीडियो जो वाइरल हो रहा है जिसमें मनमोहन सिंग जी ने कहा है कि गरीब लोग करीब मुसल्मानों का पहला अधिकार रिसोर्स पर है यह उन्होंने साफ का है आपने उसको मैनिफेस्टों में भी यह बात पॉइंट आउट की है कि OBC का OBC Reservation का जो है पार्ट ले देश के लिए मुझे बताना पड़ेगा बताई कि अब कॉंग्रेट का इतियार देते हैं कि नब्बे के दसक से यह मांग उठी है देश में कि समाज का एक बहुत बड़ा तप्पा है जिसको लगता आता है कि हमारे लिए कुछ होना चाहिए उसके लिए अंदोलन हुए है नब्बे से पहले कि कॉंग्रेस ने पूरी तरह इस बात को खरिश कर दिया उसका विरोध किया उसको दबाने की के एक यह यहने नब्बे के पहले का उपाज़त है फिर उनको जितनी भी कमिशन बने जितनी कमिटिया बनाई उसके भी रिपोर्ट के वीचार के प नकारते रहें, रिजयक करते रहें, धबाते रहें। नब्बे के धसक में। उनको लगा भी है विशको जरां उनकी वोट बेंकी राजलिति के अनुसार उसको तन दिया जाए। उननों आजे पहला पाप की क्या। नाइटीज के धसक में। करना टका में उन्होंने धर्म की आधार पर मुसल्मानों को अभी सी गोशित कर दिया यानि देश के अभी सी को नकारना उस विचार को दबाना उस विचार को रिजेक्ट करना लेकिन राजनिती खाकर मुसल्मानों को अभी सी गोशित कर देना केंद्र से कॉंग्रिस गई दोजार चार तक यह प्लांट ठप रहा उनका इरादा पक्का नहीं हुआ दोजार चार में फिराए तो आते ही आंद्र में मुस्लिम को ओबिसी कोटा इस देना ताय का लिया मामला कोट में जाके उलज गया अब OBC के 27 परसंट जो आरक्षान मिला हुआ है भारत के संसद ने दिया है समीधान के मुलभूत भावना के प्रकाश में दिया हुआ है 27 परसंट सैद लगाने की उन्होंने तहरी करती है डाका डालने की कोशिश की है 2006 में नेशनल डेवलप्मेंट काउंसल की मीटिम भी जी हैंडी सिखी मन मोहन जी ने बयान पर बहुत बड़ा हंगाम हो गया है दो साल कॉंग्रेट पूरी चूप रही है 2009 के गोशना पत्र में फिर से इसका जिकर किया 2011 में केमिनेट नोट है इसका 2011 के केमिनेट नोट में ओभी सिखे 27 परसंट हिस्सा डाका डाल करके उसमें से मुसल्मानों को दे देना उन्होंने ताई किया जी 2012 यूपी चुनाव में भी उन्होंने इसकी एक असफल कोशिश की फाइदा नहीं हुआ 2012 आंद्रा हाइट कोड ने इसको रिजक कर दिया रद कर दिया कानूनी जज्जमेंट आ गया SC में गये, सुप्रिम कोड में गये वहां भी उनको कोई रिलिफ नहीं मिला 2014 के गोश्रापतर में भी दर्व के आधार पर आरक्षण की बाद कही है जबकि हिंदुस्तान का संविधान जब बना तब तो कोई RSS वाले BJP वाले संविधान सफा में नहीं थे बाबा साब आम्रेट कर जैसे लोग बैटे थे पंडित नहरूजे से बैटे थे साता अवल्डपाय बैटे थे देश के कही महपुरूश बैटे थे उन सब ने लंबे चिंतन के बाद काई किया था कि भारत जैसे देश में धर्म के आधार पर आरक्षण नहीं दिया जा सचता दोजर चोबीस के चुनाव में आप देख रहे हैं उनका मेनिफेस्टर और मैंने था इस पर पूरी तरह मुस्लिम लिग की छाप है एन्हें मुस्लिम लिगी नीतिया उन्होंने अपनार शुरू किया अब ये जो उन्होंने सित्या बनाई है मुझे बताईए कि देश के लोगों को ये जिस प्रकार से सम्मिधान की दज्जियां उड़ा रहे हैं जिस प्रकार से लोग बापा साब आम्बेट करको अपमानित करते हैं SC, ST के आरक्षन पर भी खत्रा तलवार लटका देते हैं OBC का तो जीना मुश्किल कर देंगे क्या मुझे देश की जनता को प्रसिक्षित करना चाहिए कर नहीं करना चाहिए मैं सभी जो भी विद्वान लोग हैं जो कलम के धनी हैं जो निस्पक्ष हैं उनका इदाइत्वबंता हैं कि ऐसे थमाइदेश को वो एदुकेट करें सही चीज़ बताएं Congress का कहना है कि उन्होंने ऐसा स्पेसिफिकली नहीं बोला है जो कि उन्होंने मैनिफेस्टों में बोला है जो लिखा है कि इनकरेज और असिस्ट करेंगे स्टूडेंट्स को बिलॉगिंग तो दे माइनॉरिटीस उन्होंने ये का है कि विल इंशूर माइनॉरिटीस रिसीव देर फेर शेर अफ उपरचुनिटीज ये बोला है तो इसको आप कैसे पढ़ते हैं मितले उनके मैनिफेस्टो को मुझे पकड़नी जरूतन है मैंने उननी सोननावे से आपको हिसाब दिया जिए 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 उननी सोनननवे का हिसाब देखोगे उसके बाद आप क्या कहोगे मुझे आप मुझे उसमें अनालिसिस करने की ज़रुवत ही नहीं पड़ती है आपको 1990 से लेकर के डॉक्टर मनमोन सिंग जी के 2009 के भयान तक अर सारी चीजों को एक टेबल पर लेकर के देखोगे तो आप बिलकुल इस वे से क्या निकालोगे भाई मैंने ही निकाल रहा है हरे को यही करके हाँ जाएंगे वो और यह जो भागिदारी की बात करते हैं इंस्टिटूशन में की जाजेज ओविसी नहीं है मीडिया में ओविसी का रेप्रेजेंटेशन का मैं इसको आप कैसे दिखते हैं अब मुझे बताईए जो 2014 में हम आई हमने ऐसी कोई नीती बनाई है क्या जो जिसके कारण किसी को रुकावट हो जाए तो यह उनके पाप है उनके पापों को देश भुगत रहा है अगर उन्होंने सच्चे अर्थ में सेकुलरिजम किया होता सच्चे अर्थ में सामाजिक नाई किया होता वोट मेंकी राजनिती न की होती तो यह उनको आज इस प् करता है मुझे विश्मास है कि 10 साल समय जो कर रहा हूं सिटी एसी आएगी कि जितनी बाते हैं उनका जवाब हमी देंगे करकर के देंगे हर एक को योग जिनाय देंगे आज हमारे पहले देश की राजपती आदी वैसे कैसे बनी है हमारी सोच के चाण बने हमें तीन बार पातल जी के समय, दो बार मेरे समय, पहली बार हमने किसको बनाया, मैनोरिट को बनाया, अब्दुलकरलाम जी को बनाया, मुझे मोका मिला पहला तो किसको बनाया, दलित को बनाया, दूसरा मोका मिला तो किसको बनाया, आदिवासे महला को बनाया, तो यह हमारे आचरम से पत तो और कही है और इसको मैं एक लंबे सवाल से भी जोड़ना चाहता हूँ, आपने कहा है कि अगर इनका गटबंधन जो है सरकार बनाएगा तो ये PM बाय रोटेशन होगा, ये डिसाइड नहीं कर पा रहे है कि किसको PM बनाएंगे तो एक-एक साल के लिए सब लोग PM बनेंगे सवाल मेरा थोड़ा बड़ा है, सवाल ये है कि क्या आपको लगता है कि जिस स्टेज में इंडिया का जो डिवेलोप्मेंट स्टेज है उसमें कोईलेशन गवब्मेंट काम करेगी या एक स्टेबल गवब्मेंट ज्यादा एफेक्टिव होगा दो अलग अलग सभा रहा देखिए आप ओंग्रेश का करेक्टर देखिए उनके हाँ राजस्थान में पार्टी के अंदर आंतरिक संगर्था तो उन्हों फर्मुला बनाई डाइटाइशाल मुख्यमंत्री की डाइशाल एक मुख्यमंत्री रहेंगे डाइशाल दूसरे दूसरा और उन्होंने मामला समाल करके गाड़ी चला ही और यह भी सचा ही है कि डाइशाल के बाद वो मुकर गए यहने खुद की पार्टी के साथ दोका किया खुद की पार्टी के अंदर उनी दोका करने के उनकी प्रवुति इसका मतलब ऐसी फॉर्मुला कॉंग्रेस के दिमाग में होना यह प्रुवन है और मैंने अभी कही मेडिया में पड़ा कुन के कोई छोटी से मिटिंग वी ती मेडिया में पड़ा मेने और उसमें यह कहा गए अब आज के स्टिजम मोदी बार बार पूच रहे इतना बड़ा देश किसको सुपरत करे अपको नाम तो हो होती है वो भी केप्टन बताती है भई आप बताने ही रहो कितना बड़ा देश देख इसको और तब जांकर भी रहो है कोई ऐसे फर्मुला बनाई है कि भई बन यर बन पीम फर्मुला अब एक पीम एक साल रहेगा तो आएगा पूरी नई सरकार बनाएगा कैबनेट चलते हैं पांच साल ओर त्या होगा जिए और शंकर समारो उलते रहेगा वो सपन समारो उलते रहेगे अब कोई देश ऐसे चल सकता है इतना बड़ा देश यह जिए जिए ने तीस साल तक अस्तिरता देखी है प्ली जुली सरकारों का दूर देखा है आज दुनिया में भा बारत के प्रतिक विश्वाफ बड़ा है उसका कारण भारत के 140 करोड़ लोगों ने एक स्थी मजबूत स्पस्ट बहुमत वाली सरकार बनाई तो कोई भी भरोसा करेगा है यहां इस सरकार के पात मेंडेट है मिली जुली सरकार पर भरोसा है नहीं करता है और इतना बड़ा द देश की राजनिती ऐसी है कि कोई एक पार्टी कितने ही बहुमत से क्यों न जीते उसने रीजिनल एस्पेरेशन्स को ओनर करना ही होगा और इसलिए हमें पूर्ण बहुमत मिला फिर भी हम सरकार NDA की बनाते हैं कि एक पार्टी को पूर्ण बहुमत मिलने के बाद भी देश के राजनिती उज्वल भविश के लिए देश के लोकों के एस्पेरेशन्स के लिए रीजिनल एस्पेरेशन्स को उतना ही रिस्पेक्ट देना चाहिए उतना ही हिस्सा देना चाहिए और ये करेक्टर NDA ने डे की बात की तो उसकी बात हम लोग करेंगे एक सवाल और जिससे पहले कि उस पर आते हैं आप अपोजेशन की सारी पार्टी इस राहूल गांधी कॉंग्रे सब यह कहते हैं कि मोदी जी यह जो है मैच आज फिक्सिंग कर रहें इस चुनाव पर उन्होंने कहा है कि ED CBI और EVM के बिना आप चुनाव नहीं जीत सकते हैं क्या क्या कि EVM का जवाब तो देश की सुप्रेम कौट ले दिया है और 2014 में इनके पात ED CBI थी तो हार क्यों गए बेर मेरे होम मिनिस्टर तक को जल में डाल दिया था तो हार क्यों च गए वो अगर ED CBI से चुनाव जीते जाते तो ED CBI का काम तो इतने सालों होते कॉंग्रेस ने किया है वो जीत जाते हैं और इतना बड़ा देश एक मुंसिप काम पाल्ड का चुनाव फिक्स ने कर सकते हो भई रकर जखो यह संभव होता है क्या दुनिया को मुरग बना लेकिन दूख इस बात का है कि ऐसी बाते करने वालों को आप मीडिया के लोग उनको पूछने के वज़े अबको पूछते हो लेकिन इसमें एक बात च्टना सा है मैं मानता हूँ पिछले कई दिनों से इंडी एलाइस के लोग इतने निरास हो चुके हैं कि अभी उनको बहाने डूनना बहुत जरूरी बढ़ गया है क्योंकि पराजय के बाद भी लोगों के सामने जाने के लिए कि उनको तरी इसलिए मैं समगता हूँ शायद वो अभी से ये सारे तर्क ढूंड रहे हैं कि पराजय के तर्क क्या होंगे शायद उसी की उनकी इंटरनल एक्सरसाइज आईए मोदी जी दो स्टेट्स अहम है इस चुनाव में एक है करनाटका और एक है महराश्टा करनाटका जहां पर अभी आपकी हार हुई थी विधान सभा के चुनाव में और महराश्टा इसलिए क्योंकि वहाँ पर एक अजीब सी खिछड़ी बनी हुई है तीन पाटियां दो पा नेहा हिरेमत मर्डर केस बाला चर्चेक आए रहे नेहा खिल्ड इंसाड था कैंपस भाई पायाद इवन जीपी नदाजी रश्टू हर हाउस आप क्या सूच रहे है यह अभी फोकस शिप्ट हो रहा है क्या करनाटक का चुनाव का फोकस आईसे इस्चू को शिप्ट हो रह देखिए नदाजी का कारकम वहाँ चल रहा था और इतनी बड़ी घटना घटी थी और ऐसी चीजों में हमें वो किस दल के थे वो कॉंग्रेस के थे उसकी बेटी की हत्या हो गई तो हमारा क्या यह हमारे समस्कार नहीं है नहीं हमारी सोच है और एक मानविय समवेदना का भिषय है और मैं मानता हूँ का अच्छा हूँ और अदेख जी ने इतनी चुनाव के आपाधापी मैं भी उनके स्वांतुनाना देने का प्रयास किया है यह पूरी तरह मानविय वहवार है मैं भी अब मुझे मैं पताता कि साहए कुछ सा चुनाव मुझे आप लिए है लेकिन रहूल जी कहां कहीं पर हुआई जहाज मैं कुछ गड़बर हुआ है तो मुझे पता चला कि मैंने तुन तुन को फोन किया यह ने का भे आपको कुछ धिकत की यह क्या हुआ है यह हमारा करता है मैं गुजरात का कि एहमद पटेल से वो सारे लोग उनका हेलिकॉप्टर एगनम से क्रैश कर गया मुझे पता चला मैंने तुन फोन किया मैं यहाँ से आपको एर अबिलन भेजता हूं तो एहमद भी ने मुझे का नहीं है अभी बिलकुल हम लोग सरामत है यह बाठीक है है हलिक्सान हुआ ह है लेकिन हमें कुछ प्रकलिब नहीं हुई है एक बार सोनिय जी कासी गई ती एलेक्शन कंपेंड में और वहां उनको तब यह एगनम खराब हो गई तो मैंने तुनंत यहां से सब को भीजा मैंने देखो क्या मामला है यह का हवाई जा दो उनको तो यह एक्त मेरे समस्कार भी है और मैं मानता हूँ के यह राजनेती से परे होते हैं चीजे तो मेरे लिए किसी कभी किसी भी परिबार्ने आप पर ती आ जाए यह हमारा राजनेती से उपर उठकर के ही वैवार होना चाहिजे है Regarding the guarantee schemes, in Karnataka, Congress promised five guarantees and they after coming to power they delivered that one, they as per their promise they are delivering that one. Now, whereas in BJP, BJP is more in the last election you lost the only 66 seats you able to win there, BJP able to win there. Now again, Yadropa Ji's leadership और उसका बेटा का leadership में ज़्यादा फोकस हो रहा है, इसका वज़े से तोड़ा सा BJP का अंदर भी कुछ लोग नाराज भी है हुदर. Actually, आपका मन में, करनाटका में आपी BJP कितना seat जी सेते हैं, क्या है आपका? Number One, करनाटका कि जनता पश्याताप कर रही हैं, कि हमने इतनी बड़ी गल्ती कर दी, इनको बिठा दिया, तो जन समर्था नमारा कम नहीं हुआ है, जन समर्था नमारा बढ़ा है, लेकिन इन्होंने इतनी कम समय में हैं, CM कौन, अभी भी वह बात सैटल नहीं हुए है, शपद हुआ है CM का, लेकिन सैटल नहीं हुआ है, अपने आपको CM मानने वाले लोग बहुत हैं उसमें, आप कानूल में होस्ता देखिया, चर्मरा गई है, बंबलास हो रहे हैं, हत्याएं हो रही है, आर्थिक स्थिति पूरी तरह कंगालियत के स्थिति में हैं, बादे तो बड़े-बड़े कर दिया हुआ है, और फिर टैंग लगाएं, ऐसा होगा तो ये मिलेगा, वैसा होगा बड़ आप जनता के सार दोका भी कर रहे हो, जब हमने कहा कि भी हम इन लोगों को आईश्मान काड देंगे, बड़ब देंगे, फिर इप चन बड़ लगागागर कि उसमें बेहिमानी नहीं नहीं खड़ी चाहिए, अभी जब हमने कहा कि हम सत्तर साल से उपर के, किसी भी के वेक्ति होंगे, इनको आईश्मान काड देंगे, बड़ब देंगे, आप में यह उम्मत हो इसी है, उन्हों ने किसानों की जो योजना थी, उरहत कर दी, किसान संवान नी थी, कोई कारण नहीं है इस प्रकार से करना का, आप बता, आप कोई सोच सकता है, जब कहते ही, ऐसा लगता है वो जैसा परिचीत है, टैंक हब के रूप में जाना जाता था, आपने देखते ही देखते ही इसको टैंकर हब बना दिया, और टैंकर में भी माफिया स्वाई चल लगी है, पानी के लिए लोग तरस्वे हैं, अगर यह जो हालत होनों ने कर दी है, आ आपने ऐसे नेगेटिव काम किये हैं, जिन मुद्धों को लेकर कर के बोट मांगा, उन मुद्धों को आप बोट देनी पर रहें, अचा डेप्टु C.M. वो अपने भाई के लिए वोट मांग रहें, और वो खुद C.M. बन सके इसलिए सब खेल खेल रहें, वो C.M. से हट इसके लिए भी खेल खेले जा रहे हैं। जहां तक भारतिय जनटा पार्टी का सवाल है, हम टीम स्पिरिट से काम करने बाले लोग है। भले मेरी टीम ने मोदी को आगे कीड़िया, लेकर मेरी पूरी टीम काम कर देजी। उसी प्रकार थे ये दूरप्पा जी हमारे वरिष्टर नेता है लिए काम पूरी टीम कर रही है और टीम महनत करती है लोगो विष्वास भी है और हम आगे बढ़ रहे हैं आगे लुट से लेकिना लगी है और अखर टीम करनाटका इस देप्र बेसंट्ष लेकिना तूर अकर पर अजुट सेघ्ज कार लोगोशन अव्ट अर्टर प्रेवर में बढ़े तूर्च वर्थ्टर अबले क्रूच अव्टर सोप्राव टूर्थ प्रेविर है इन अरूप पुरानी सरकार थी और वहाँ ड्राउट था उसमें, मैंने खुद के ने उनकी पुरी टीम को यहां बुलाया था जा प्राइमिस्टर मैंने उनकी टम में इनको बुलाया था बैठ करके मैंने का भाई पहले हम जल संचे के योजना हमाने बनानी चाहिए अब जहां तक State Disaster Relief Fund का सवाल है हमारी सरकार ने पहले ही जो केंदर का हिस्सा होता है वो उनके यहां बैंक के खाते में जमा करके दे दिया हुआ है हमारी Inter-Ministerial Team उसने भी प्रभाविक शेत्रों में जो नियम है पद्दद ही ओ जो हमने नहीं बनाई कई दसकों से हैं उसकी अनुसार वो टीम वहां गई है जा करके उसने सर्वे किया है और हर बारचा होता है जैसे मैंने हाँ गुजरात में भुकम पुबा तो मैंने एक मेमोरेंडम बेजा बारत सरकार ने एक टीम भेजी, उन्होंने सर्वे किया, उन्होंने हेजाब के लगाया अब ये सारी प्रोसेश चली, आचार सहीं ता आ गई तो हमने एलेक्शन कमिशन को गहांग भी है, हमने विशाय है, हम इसको जैसा ही आप पर मिशन देंगे, हम देना चाहते अब राशे रिलिज भी कर चुके है, उस नियम के अंतर का मोदी जी थोड़ा साभ, हमारे सांग, हमारे एंकर जुड़े हुए विलास बड़े, आप से कुछ महराश्र के बारे में बात चीत करना चाहते मोदी जी तुमाला महराश्रा चाह नमस्कार, महराश्रा कुट नमस्कार महराश्र में बीजेपी को उन तेइस सीटों को बचाना है, जो आपने दोजार उननीस में जीती थी लेकिन इस बार महराश्र में पूरी खिचड़ी बनी होई है शिवसेना और NCP टूटी है, उनके दो पार्टनर आपके साथ है, जो दो गूठ है आपके साथ है क्या उद्धव ठाकरे जी और शरत बार जी के साथ या उनके पक्ष में, आप कोई एक सीमपतिकी लेहर देख रहे हैं? दिखे, पहली बात तो मैं महराश्र के सभी लोगों को मेना नोश्कार और मेरे लिए अच्छी बात है कि मैं अलग से महराश्र के भीशेगो लिए तरिक आप से भात बाहूँ अब देखे, ये बात सही है कि वहाँ लंबे अर्से से मिली-जुली सरकार चलती है बिलासराव देशमुक थे, तब से लेकर के आप देखे, इवन शरत्वाबार भी जब मुख्यमंत्री बने थे, वो भी और बहुमत के साथ अटले नहीं बन पाए थे दूसरा महारास्टर का दुरभागे रहा है कि लंबे अर्से से पांच साल तक कोई एक मुख्यमंत्री रहा नहीं है एक भी वेक्ति पांच साल मुख्यमंत्री रहे हैं और पूरी सरकार बेदाग रही है, पूरी सरकार लोगों का बना करने वाली सरकार रही है अब सिंपती हमारे साथ होनी चाहिए है कि जो लोग हमारे साथ चुनाव लड़े हैं जो लोग हमारे साथ चुनाव लड़कर के महाराच्य के लोगों से भोट मांगा लेकिन मुख्यमंत्री बनने के फुद के व्यक्तिकत महत्व कांख्या के कारा और उसमें अहंकार भर गया इसके कारण आपने बारा साथ ठाक्रे के जमाने से बनी बनाई इस जोडी को दोका दे दिया और उसका लोगों को गुसा है बीजेपी के प्रती सिंपती है दूसरा शिवसाना के अंदर जो तुफान खड़ा हुआ या एंसिपी के अंदर जो तुफान खड़ा हुआ वो साफ साफ दिखता है कि जब आप अपने परिवार के लोगों को ही प्रात्तिकता देते हैं और बाक्यों को नहीं देते हैं तो कभी ने कभी तो कठीनाई प्रता होती ह सरद्राव के घर में जो मुसिबत है उतके पारिवारिक जगड़ा है बतिजा समाले कि बेटी समाले यहां भी इनका जगड़ा यही है और कोई सक्षम देता उपर आए कि खुद का बेटा भले अभी जैसे यहां एक परिवार में कॉंग्रेस के चल रहा है उस पर तो वो जग के पारिवारिक जगड़ों के परती नफरत करता है सिंपती नहीं करता है तो यह बिलकुल ही आप सिंपती सब्द लेकर के सिंपती दिलवानी के अगर कोई कोशिश करता है तो मैं समाता हूँ वो भी फेल जाने वाली है लोग नफरत करते हैं लोग ऐसे चीजों को स्विका नहीं कर सकते हैं कि यह तुम्हारे घर के जगड़े तुम गर में निप्नों महाराश्चा को क्यों परबाद कर रहे हो तो गुस्सा है तूसरी बात है जहां तक आज सिंदी जी के नेत्रूत में जो सरकार चल रही है भारती जनता पार्टी का ज्यादा सीटे होने के बाद में त्याग किया है त्याग महाराश्चा की भलाई के लिए किया है कुछ लोगों को लगता था कि हम सीम बनना चाहते नहीं और इस चुनाओं में ये सिंपती हमारे पक्ष में है कि इतना बड़ा दल एक मुख्यमेंत्री सफल रहा हुआ मुख्यमेंत्री वो अड़ डेपुटी सीम बन करके भी कि एक प्रकार से खुद के सम्मान को छोड़ करके आज भारतिय जनता प्वारटी सिर्फ और सिर्फ महराष्टर के उजवल भाविश के लिए और मैं मानता हूँ हमारे देश में बंगाल बरबाद हो गया कौकता एक एक एकनोमिक को ट्रायू करता था लेकि महा इस प्रकार के उठापक्टर के राजनेते ने बरबाद कर पिया बिहार और उत्रप्रदेश अस्थिर्ता के राजनेते ने तभा करके रख दिये थे महारास्टर को इस हालत में जाने नहीं देना चाहिए मुंबई देश की आर्थी क्राद्धानी है हमें देश इत्मे भी महारास्टर में मजबूती के साथ आगे बढ़ना चाहिए और ये बाप हम महारास्टर के जनता को समझा रहे हैं उनको कन्वे कर रहें और महारास्टर कि जनता बहुत पोजिटिव रिस्पॉंड दे रही है कि महाराष्टर में बीजेपी शिवसेना और एंसेपी की महायूती बनी है लेकिन इस चुनाव में आखरी समय तक सीटों की खिचातान बहुत चल रही है अभी तक टिकट का वितरन भी बहुत जगा पे नहीं हुआ है य ये महायूती पर एक बड़ा सवाल नहीं है खड़ा करता है मुझे रखता है ये जो पहले दो वाक्य बोले ना उसके सिवाए बाकी सब जो बतार वो उन लोगों का प्रॉब्लम साई वहां सीटे तैनी हो पारी है वहां मिरनाई नहीं हो पा रहा है वहां पैरलल चुनाव जा रहे हैं इस बाजू तो ऐसा ही दिए बज़ चल पड़े हैं लोग मिल जुल करके सीटे तह करकर चल पड़े हैं जी और वैलिन एडवांस कर दिया है सिवसेना बीजेपी और नसीपी ए तीनों ने इसको कर लिया है सामने जो नखली पार्टियों का मेला मेलाब है वहां जो नहीं हो पारा है जी उल्टा है है कितनी सीटे देखते हैं आप भरश में पिछली बार एक तालिस आई थी इसले पूछ रहा है हम बहुत ताकत के साथ आगे बढ़ रहे हैं हैं बोड भी बढ़ेगा सीट भी बढ़ेगी सर दोहसर सत्रा में आपकी सरकार ने शरत पवार जी को पदम विभूशन दिया था जो देश का सेकेंड हाइस सिविलियन ओनर है लेकिन पिछले मंगलवार को शरत पवार जी ने एक कहे दिया मराठी में पते मराठी तास मना ले कि मोदी जी देशा से नवे पुतीन है आप नए पुतीन बन रहे है आप इस कमेंट को कैसे देखते हैं मैं उनका आधर करता हूं आज भी करता हूं और मैं मानता हूं सार्वजन एक जीवन मैं लंबे अर्षा तक जिन जी लोगों ने काम किया है वा मारे साथ रहे न रहे न रहे हमारे विरूद बने वालग बात रहे इसका मटलब यह हुआ कि जिसके अंदर वो पुतीन को देखते हैं उसकी सरकां से एवोड लेकर के वो गर्व कर रहे हैं यह तो बहुत बड़ा कॉंट्राडिक्शन है वे लेकिन वो गर्व कर रहे हैं जहां तक मेरी पार्टी की सोच और व्यक्तिकर तुप से मेरी अब देखे हमने भारत रतन दिया तो किसको दिया प्रणव मुकर जी नर्से माराओ चौदरी चौनांसें जी करपूरी ठाकोर और इस देश में किसे ने क्वेस्चन नहीं किया मोदी जी अप इनको क्यो भारत रतन दे रहे हैं सब को लगता है यार यह यह दूठा डिजव यह यह दो है लेकिन निरने उसका अधार पड़ी होता है आप प्रणव पुरस्कार देखे मुलायम सिंग जी असम के तरुन गोगई जी पीए सांगमा जी जमीर जी एसम कृष्णा जी आप देखे जी सारे लोग हैं दूसरी पारत जोगे हैं हमनों को पद्ब दिया हम अपने एक्षेतर में जी उनका योगदान है देश के लिए जोगे उनों न किया है यह देश का दाइत्व में आवर्ट देश का है दल का नहीं है जी यह मोदी की पर्सनल पापर्टी नहीं है यह भारती जनतापादी का उस पर कौपिराइट नहीं है जी तो मैंने पूरा पद्मपुरसकार तो मैं मनता हूं कभी अगर आप स्टोरी चलाएं मीडिया के लोग इंट्रेस करें भारत में पद्मपुरसकार को कैसे परिवर्तित किया गया कैसे पद्मपुरसकार एक प्रकार के सच्चे अर्थ वे सम्मान बना दिया इतना बड़ा काम उन्हें किया है अगर तारीफ होनी चाहिए इस भात की होनी चाहिए कि आप बहुत बड़े सोच वाले लोग हैं कि आप ऐसे ऐसे नेने करते हैं एक प्यस्टन नहीं होना चाहिए कि आपने उनको क्यों दिया ने देने के बाद दियो उनने ऐसा है स्टेक्मेंट ये शर्ती थोड़ा होता ह मैं पदमा देता हूं मेरे लिए चूप रहे ना ये को एग्रिमेंट थोड़ा होता है ये गिव एंटेक्ट फॉर्मूला नहीं है जी मोधी जी थोड़ी सी बात उत्तर प्रदेश की करते हैं सबसे बड़ा प्रदेश है 80 सीटे वहां से आ रही हैं क्या इस बार आप लोग 2014 का रिकार्ड तोड़ पाएंगे 70 सीट लाएं थी बीजेपी 73 इंडिये इस बार अगर देखें तो अखिलेश और राहूल साथ में चुनाव लड़ रहे हैं और दमखम के साथ जो है पूरे परिवार को उन्होंने वहां से उता रहा है खुद कन्नौच से लड़ रहे हैं जी डिंपल मैंपूरी से लड़ रहे हैं फिरोजाबाद आजम गड़ तमाम जगे से उनके परिवार के लोग लड़ रहे हैं हो सकता है कि कहते हैं कि गांधी लोग भी शायद वापर समेठी और राइबरेली से लड़े तो इस इस उसमें आप इस चुनाव को कैसे देखते रहल आप जितने गर्व से सब उतरे हैं सब उतरे से चार बार बोल रहें एंँङर से परिवार के लोगों को उतारना पड़ रहा है यह मजबूर से धिंगा इसके शिवा को है ही नही بين नहीं औरिके लिए लड़ना फ़ेश लडवाना यह यह आई अचै लिए टे फेर्ली पहले भी खट्टे आचुके हैं, बार बारी खट्टे आचुके हैं, लेकिन उत्तरपदेश की जन्ता को अपना भविष्च क्या है उसकी समझ पूरी है, और इसलिए मैंने पार्लामेंट पर कहा था, कि आज उत्तरपदेश की और देश का हाल ऐसा है, कि बड़े बड़े ने लिए तियार देगे जी, लेकिन हमें जिम्मेबारी के साथ काम चल रहे हैं, सब को साथ ले करके चल रहे हैं, और मुझे पक्का विस्वास हैं, कि अब शायर कुछ बचेगा नहीं हुदा, कुछ नहीं हुदा. उनका कुछ बच्चेगा ही नहीं हुदा. इस तरह के केसे को या तो ठंडे बस्ते में डाल दिया गया, या ड्रॉप कर दिया गया. इस बारे में ऐसकी बेहाल ऐख बारात है, एक भी केस ड्रॉप नहीं किया गया है. जो अदालत कहेगी वही होगा, हम को दिशना है, इस वतंतरह है. दूसरी बात है, पॉलिटिकल ल अगर इन संस्ताओं का जन्म इसी काम के लिए तो काम नहीं करेगी यह और अदालत इतरी बड़ी है जी किसों के जमाने देरी अदालत तो अदालत देखती होगे और ब्रस्टाचार के मामले में हम कम से कम उसको लाइट नले जी सच पुछ में देश में चर्चा होनी चाहिए कि पहला एक जमाना ऐसा था आप को आरोप लगता था तो भी हल जाते थे आज गुना सिद्ध हो चुका है सजा हो चुकी फिर भी आप हाथ हुचा कर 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 फोटो निकल वा रहे हो आप ब्रस्टाचार का महिमा मन्न कर रहे हो इस ब्रस्टाचार को निव नॉर्मल के रूप में ट्रिट नहीं करना शही है वरना ही देश का बहुत दुक्सान हो है यह सवाल बीजेपी और अधर्स अकमाना नहीं है देश के लिए ठीक नहीं है का इप इसके नु नॉर्मल बना दे और मैं देख रहा हूं देरे देरे देर हमने कैसे भी करके इससे देश को मुक्त करना चाहिए रिजॉल होना चाहिए कंट्री का वो नहीं बढ़ाई जी और मैं तो मानता हूं देखिये मैं मैं को जो कोशिश कर रहा हूं एक सिस्टेम को पॉलिशी डिवन बनाओ टक्रणोजी को भर पूल लाओ आज हमने पहले प सिस्टेम को सुधार हूं हमने जैम पॉर्टल बनाया को करुप्शन को कम करने इस दिशा में बहुत बड़ा कदम है जी दूसरा समाज को भी जगाव समाज को भी आदत आलोग भी प्रस्टाचार बुडा है कि किसी भी स्थर पर प्रस्टाचार से बुकर रहा है और देश म हमारा विरोध है इतले उनका समर्दन कर देना यह शोभा नहीं देता है आपने पिछले कारिकाल में काफी बड़े काम किये आर्टिकल 370 को रद किया मगर ऑपोजिशन लीडर्स इस कैंपेंड में सब कह रहे हैं कि अगर वो सरकार बनाएंगे तो इन सब को जो है CAA को रिपील कर देंगे ममताब एनरजी खास करके कह रहे हैं CAA को इंप्लिमेंट नहीं होने देंगी इसको आप कैसे देखते हैं पहली बात है कि जिसको भारत का सभिधान समझा है बिसको भारत के फैडरिल स्रुक्चर का पता है किसके पास कौन काम है वो सब पता है वो कभी ऐसी बात बोलेंगे नहीं क्योंकि ये उनके अधिकार ख्रित्र का विशय ही नहीं है अगर मोदी भी राजय का मुख्यमंत्री होता है तो नहीं कर सकता है जो भारत सरकार के विशे है वो भारत सरकार करेगी जो राजय सरकार के विशे होते वो राजय सरकार करेगी लेकिन जनता को मुरग बनाने की फैशन हो गई है जनता को अंदेर में रा करें इसलिए भूलते कि इतनी बड़ी बाते करते हैं, बाबसाब अमवेड़कर के नाम पर हमको इतनी गालिया देते हैं, हिंदुस्तान में बाबसाब अमवेड़कर का सम्वेड़ान पूरे देश में लागू नहीं हुआ था, जम्मू कश्मीर में सतर साल तक भारत का सम्वेड़ान नहीं लगा ह है ये हमने आ करके बारत के समय कर और वहां डलीतों को पहली बार आरक्ष्न मिल रहा है यह सब क्या माते करते रहा है कि आ अ कि और फिर्ट बेंगल में जो है इस बार चौनाओ काफी जारों में लड़ाई पिछली बार जब आप 2019 में 18 सीट लाए ते 42 में तो लोग चकित रह गए थे लोगों को उमीर नहीं थी कि आप 18 सीट लाएंगे इस बार आपके एक नेता ने कहा है कि 36 सीट आ सकती है राजनाच जी ने मुझसे इंटर्व्यू में कहा था कि 36 सीट आ सकती है कैसे देख रहे है इस बाहूल को देखिए जहां तक लोगों का चकीत वाला जो आप कह रहे है उनका प्रॉब्लम है कि मुझे दस साल हो गए अभी वे मानने को त्यारने कि देख की जंता ने मोदी नाम के किसी व्यक्ते को प्रजान मिलती बनाए तो ऐसे एक जमात है जो देश के मैंडेट को स्विकार करने को तयार नहीं है जी अब हकीकत है भई कि देश की जंता हमको समर्थन दे रही है आपने हिसाब लगाया तक नहीं होगा नहीं होगा तो यह आपकी घलती थी लोग हमाई का लोगों किसा सब पर कहा है मैं मालदा में था मैंने जी बहरान था कितना बड़ा मजबूत सरकार है बंगाल में भी उसका परनाव अच्छे मिले और टीमसी के सासन में महलाओं पर चो अत्याचार हो रहे हैं संदेश खाली की जो घटना है पुरे देश को हिला दिया है और उसका गुसा निकलना है निकलना है अखरे जनता के बाद तो मताधिकार है उससी अपना घुसा निका लेंगे तो घुसा निकलना है बहुत भाभाविक अपने देखा ओक नोटों के डेर क्या कभी आपके टीबी वालो नोने इतने सारे नोटों के डेर कभी फकड़ी गए देखा था पिछले सालों में आप लगाताना पचास करोड के धेर, तिन सो करोड के धेर, टाइसो करोड के धेर, दो सो करोड के धेर, देश चौक गया है जी, आप कितना इसको दबाने कोशिश करो, लेकिन देश के दिल दिमाग में स्थीर हो चुका है, ये लूट लूटने वाले लोग है, तो इस बार जीत और बड़ी ह होगी बिल्कुल क्लीन स्विफ कर रहे हैं उदीशा को कैसे देखते हैं उदीशा में आपने जो है बीजेटी का साथ छोड़ा भारती जनता पार्टी वहाँ अलग रही है बीजेडी ने मुद्दों के आधार पर केंदर में हमारा समर्थन के अधार मुद्दों के आधार पर उदीशा की अष्मिता संकट में है उदीशा लेंग्वेज वह खत्रे में आ रही है और मैंनी मानता को उदीशा के लोग अब यह लंबे अर्शे तक इसको सहन कर सके इतने संसाधन है जी आज उदीशा देश का रिचेस्टेट मन सकता था जी रिचेस्टेट्स लेकिन क्या हालत बना के लखिए तो अब उडीशा की सामान ने मान भी के इंदे एस्पिरेशन साइजी और मुझे लगता है कि हमें सेवा का मोका मिलना चाहिए हम उडीशा को कहां से कहां पहुचा कर देंगे उडीशा से बात बिहार की भी करते हैं बिहार में आपने फिर नितिश जी के संग वापस जो है आपका गड़बंदन उनके साथ है उस गड़बंदन के साथ लड़ रहे हैं कैसे देखते हैं पिछली बार 49 सीटे थी आपकी 40 में क्या इसको रिपीट कर पाएंगे पहले एक सामर्थन का सवर्बतल में बिहार में ही था जो जन समर्थन में ऑन्निस अजिए इतनी गर्मी में कोई पैंड़न नहीं कुछ नहीं है और लाकों लोग जिस प्रकार से इस बात से जुड़े हुए है बैस साभ देख रहा हुँच है कि बिहार में पहले हम एकाठाची साध ह जाते थे, शाहिद इस बार एक भी नहीं हा रहेंगे, चालिस में चालिस, एक भी नहीं हा रहेंगे, बहुत बड़ा बयान है, मोदी जी, एक आध परसनल सवाल आप से करना चाहूंगा, आपने बहुत इलेक्शन देखे हैं, आप गुजरात में लंबे समय रहे हैं, ये आप का तीसरा चुनाव है, सेंटर में, बैने देखा है कि समय समय पर चुनाव चुनाव से आप पर पर सर्फानल आटाक अधसर होते जाते हैं, कहीं पर पर कभी बोला जाता है, मोदी को गोली मार दो, कभी बोला जाता है, सर फोड़ दो, अभी हाल फिलाल में रहुल गांधी आपको कुछ ऐसे शब्द बोले हैं जो कि परस्नल अटाक के तौर पर उनको भी देखा जा सकता है यह ऐसा मोदी के साथ क्यों होता है मोदी के साथ क्यों हो रहा है इसका जवाग तो मेरे पास नहीं है लेकिन यह सवाल मोदी को को पुछना चाहिए यह सवाल इस देश में चर्चा का होना चाहिए के सारवजन एक जीवन में है अखिर मोदी का गुना क्या है वो पीम बना वो ही गुना है ना मठलब आप जो भी गाली देते प्रदान मंत्र को देंगे अब प्रदान मंत्र को इस प्रकार से स्वर फोड़ देंगे यह कभी मेर करान हूं जी भारत के राष्पदी पर भी किस प्रकार का कटास किया गया था शरमा इस प्रकार इबाशा का प्रोग किया था यह मैं हमेशा मानता हूं जी मदाता ही मेरा परिवार है देशी मेरा परिवार है और मैं सकारत पर जा रहा हूं लेकिन जो ऐसा कर रहा है उस पर तो मैं आप लोगों पर छोड़ता हूँ, देश वासियों पर छोड़ता हूँ, इन लोगों की तरफ कैसे देखना चाहिए है। वोदी जी अगर एक सवाल, मैं यह समझना चाहूँ कि यह जो तीसरा टरम होगा आपका, वो पहले दूसरे से अलग कैसे होगा। पहला कारकाल मैं कैसा गया। तो बस समान ये मानवी की जो जरूवत थी। उनको मैं ड्रस करना चाहता था। मैंने उद देश हमें काम किया। और उस समय देश के इंदर एक निराश्य का बातावन था। मैं सरकार के पृती नफरत कामाता बनाथ, मैं सरकार यह नहीं निकमी, मुझी विस्वात भर्ला था। मैंने उस पर काम किया। मजबुतिक आया। जो दूसरा कारकार था। मैंने कुछ परनाम दिखाये लोगों को विस्वात भर दिया। हम आगे बढ़ सकते हैं। हम दुनिया के अंदर आए। एक कॉंफिडेंस लिवर आया है देश में। वह कॉंफिडेंस एक बहुत बड़ी तागत है। अब आगे जो मेरा कारखल है मुझे जो अतासा में से विश्वास में परिवर्तित हुआ। अकांग्षा में परिवर्तित हुआ। अब मुझे देश को तीसरी आर्थिक महाशक्ती बना रहा है। लिकि यह जब मैं ग्यारा से पांच पर लाया। उसी की कंटिनुटी है। यह मैं पांच बड़ और बिनिकमा और तीन वाला अच्छा ऐसा नहीं हो सकता। तो पहले मनमौन सिंग की जमाई पर ग्यारा तक थे। हम जोर लगा करके पांच पर ले आए। अब जोर लगा करके तीन पर ले जाएंगे। तो हम हर चीज में कंटिनुटी करना चाहते है। अब जैसे बिजली। हमने बिजली पहुंचाने का बड़ा भ्यान चला है। अब मेरा लक्ष है पी-म सिर्व की गर्व योजना और जीरो बिजली बिजली। और मैं हर घर पर इम एंगें और मैं सिरफ बिजली का बिजली जिरो चाहता हूं इतना नहीं तीन चीज़ी चाहता हूं। एक हर परिवार का बिजली का बिल जिरो हो दूसरा अतिरिक्त बिजली जो हो वो बेचे कमाई करें तीसरा जमाना इलेक्ट्रिक वेहिकल का आएगा मुझे आत्मे निर्फर होना है एनर्जी के सेक्टर में और इसलिए मैं चाहूंगा जो इसके पास भी स्कूटी हो मोटर हो जो भी हो उसका चार्जिंग अपने घर में हो जाए और सोलार से हो जाए मतलब आज इसका जो टांसपोर्टिशन का महिने का हजार दो हजार का खर्चा आता है वो भी जीरो हो जाए यह त्रीवीद बेनिफिट नागरी को और देश को परियावन का मेनिफिट देश को आज पैट्रोलियम इंपोर्ट करना का जो अरब और डॉलर जा रहे है बार वो बंद हो जाएगा तो मल्टीपल बेनिफिट वाला योजना अब जैसे स्टार्ट अब मैनुफेक्शन हब बनाना है मुझे इनोवेशन हब बनाना है यानि मैं एक बिलकुल नए अरि वेशन में लोगा हंते मुझे को दुवीदान ही मेरे पास मोखने है इसलिए मैं कहते हूं ऑई tempo 4 by 7, 4 by 2047, यह मेरा मिजाज आए, इस पर अलग से एक चर्चा करनी पड़ेगी आपको हमारे ग्रूप में साथ, आज विलास मुझ से सुवह एक सवाल पूछ रहे तो मैंने का आप मोदी जी से खुजी पूछना डायरेक्ट, आपने आपकी पूरी यात्रा में बहुत सारी आपने लेता हूँ, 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 वो को इश्वरिय शक्ति करवा रही है और वो इश्वरी शक्ति ही इश्वरिय प्रेना से मैं करता रहता हूं ये कोई परमात्मा के देन है परमात्मा नहीं मुझसे कुछ काम ले नताय किया है किसी परपर्च के लिए परमात्मा ने मुझे भेजा है और इसलिए मैं यह जो बाकी तूफान चलना है उसे बहुत परे रहता हूँ लेकिन इस तूफान में शांत कैसे रहते हैं मुझे उसे परे रहता हूँ मुझे शाइद परमात्मा ने यही रह दिखाई है कि तुम उन चीजों में मत उल्जियो तुझे कोई बड़ा काम करना है तुम अपने काम में लगे रहो तो परमात्मा का निर्देश है परमात्मा की इच्छा है परमात्मा की यूजना है और शायद यह उसी का मैं एक निमीत दो कुछ है इसी सो जुड़ा सवाल था कि आपको हम लोग देखते हैं को आपका शडियूल मिलता है आप इतना ट्रेवल कर रहे हैं दिन में पांच, चार, छे, रैली वो भी कोई इस प्रदेश में तो कोई दूर दूसरे प्रदेश में तो इस सब में आप फिट कैसे रहते हैं, कौन सी ऐसी शक्ति है जो आपको यह दुड़ संकल्ब दे रहे हैं आगे बढ़ने का पहली बाप तो मैंने कहां नहीं कर रहा हूँ यह इस्ष्वर ने ताय किया हुआ है इस्ष्वर ने मुझे शायद इसी काम के लिए भेजा है क्योंकि मैं जिस परिवार में पहला हुआ हूँ जी मेरी अमा ने कुछ पड़ी लिखी नहीं थी, तो स्कूल नहीं देखा था मेन पाल गराओन नहीं हैं अर इतने हो बड़ा देश इतना काम ईश्वर नहीं करेंगा तो कौन करेंगा ज़गा चाहरी और मेरे लिए दो इश्वर है एक जिसको हूम देख नहीं पाते हैं और दूसरे वो जो जनता-जनादन है मैं जन्ता जनारदन को भी इस्वर का ही रूप मानता हूँ और दूसरा परमात्मा के प्रदिमिरी अपारस रद्धा है शायद परमात्मा ने मुझे इस काम के लिए भेजा है जन्ता जनारदन ने आश्रवाद भी हाई शक्ति जे जहां तक मैं काम क्यों कर पाता हूं? मैं, जी मैं मेरे लिए जीता नहीं हूँ मैं मेरे लिए जन्मा हूँ मेरे मिन में हमेशा रहता है कि मुझे जीतना समय मिला है उसका पल-पल मैं देश के कामा हूँ जहां तक मैं दोड़ता थूरता है लोकतंत्र एक बहुत बड़ा उत्सव है, फेस्टिवल है जिए जन्ता जनादन के दर्शन करने का अफसर है जिए जन्ता जनादन के दर्शन करना चाहिए जिए जन्ता जनादन के दर्शन करना चाहिए लोकतंत्र का एक उत्सव है जिसमें सम्वाद होना चाहिए जितना ज् तो मैं इसको एक, बैसे हम घर में कोई बड़ी पूजा करते हैं, कैसे इन्वाल होते हैं, मेरे लिए पूजा का समय है, मैरे 140 करोड देवता, उनकी मैं पूजा कर रहा हूँ, उस भाव से मैं चलका हूँ, लगा रहता हूँ मैं, खब जाता हूँ, ठकता नहीं हूँ, भगव सब्सक्राण को देखे आता हूँ, मोधी जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका आपने अपने समय इतना समय निकाला, आपके नारे की तरह इस बार हमारा भी एक नारा है, अगली बार अगली बार सिर्फ न्यूज 18 पर आठ पार, बहुत बहुत धन्यवाद आपने आमनों क सब्सक्राण क lleva या से अगली एक व Bitcoin क का ने वहलै आते हूँ